क्या ब्रह्मास्त्र मूवी डिजास्टर साबित होगी? क्या बुरी तरह फ्लॉप हो जाएगी मूवी ब्रह्मास्त्र? इस तरह के क्यास तो पिछले कई दिनों से सोशल मीडिया पर लगाए जा रहे हैं, Boycott brahmastra की खबरें चल रही हैं, लेकिन इसी बीच एक और रिपोर्ट आई है और इसमें कोई और नहीं बल्कि खुद ही इस मूवी में काम करने वाले अभिनेता, इस बॉलीवुड इंडस्ट्री में लंबे समय से बॉलीवुड के साथ जुड़े हुए सैकड़ों फिल्में करने वाले अभिनेता Amitabh Bachchan ने अब यह खुलासा किया है। जी हां, Amitabh Bachchan जिनको बिग बी के नाम से जाना जाता है, वो इस मूवी में एक किरदार निभा रहे हैं और अब ये रिपोर्ट के मुताबिक खुलासा हुआ है कि Amitabh Bachchan ने पहले ही इस मूवी को लेकर भविष्यवाणी कर दी थी, जिसमें वो खुद काम कर रहे हैं कि ये मूवी एक डिजास्टर साबित होगी, ये मूवी फ्लॉप रहेगी। Boycott ट्रेंड तो काफी बाद में आया, अभी कुछ दिन पहले से ही, कुछ हफ्ते पहले से ही Boycott ट्रेंड जो है वो इस देश में उसने जो है आग पकड़ी, लोगों का गुस्सा बॉलीवुड के प्रति जाहिर हुआ। लेकिन पिछले पांच साल से इस मूवी के साथ काम करने वाले Amitabh Bachchan गहराई से जानते होंगे कि क्यों वो इस मूवी के डिजास्टर की बात कर रहे हैं। वहीं आपको बता दें कि इस मूवी की शूटिंग करते हुए एक समय ऐसा भी आया जब Amitabh Bachchan ने इस मूवी के प्रोड्यूसर karan johar से इस मूवी को डायरेक्ट करने वाले ayan mukerji की कंप्लेन की, उनकी शिकायत की। तो यहां पर इस तरह की खबरें खुल करके सामने आना ये बॉलीवुड के लिए और खास तौर पर ब्रह्मास्त्र के लिए बिल्कुल भी अच्छी खबर नहीं है। जब एक तरफ Boycott ट्रेंड इतनी तेजी से चल रहा है और 410 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस मूवी को लेकर जो इसके फिल्म मेकर्स हैं वो इस समय चिंता में है, और इसी बीच एक ऐसी रिपोर्ट आना कि इस मूवी में ही किरदार निभाने वाले Amitabh Bachchan जो लंबे समय से इस इंडस्ट्री के साथ जुड़े हुए हैं वो कितने नाराज थे इस मूवी को लेकर के। और karan johar से ये भी कहा था Amitabh Bachchan ने कि इस मूवी में ज्यादा पैसे मत लगाओ, इस मूवी में पैसे लगाना बंद कर दो। क्या Amitabh Bachchan को ऐसा क्या लगा कि इस मूवी को पहले से ही उन्होंने बोल दिया कि ये फ्लॉप होगी? कुछ ना कुछ जरूर Amitabh Bachchan ने नोटिस किया होगा, क्योंकि अगर बात की जाए उनके अभिनय की तो इस समय काफी ज्यादा उम्र उनकी हो चुकी है और एक लंबा समय उन्होंने इस बॉलीवुड इंडस्ट्री में दिया है, फिल्मों को बनाने में दिया है। वो तजुर्बा जो उनके पास है, क्या उसके मुताबिक उन्होंने कहा कि ये मूवी जो है डिजास्टर साबित होगी, इसकी भविष्यवाणी की। वहीं जो रिपोर्ट जिसमें खुलासा किया गया है उसमें यह भी कहा जा रहा है कि ayan mukerji जो इस मूवी के डायरेक्टर हैं और karan johar जो इस मूवी के प्रोड्यूसर हैं, उनको Amitabh Bachchan का गुस्सा यहां पर झेलना पड़ा था। तो ये बड़ी खबर हमने आपको बताई। बॉलीवुड में इस समय की जो तमाम खबरें चल रही हैं उस बीच इस तरह की खबर आना बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है बॉलीवुड के लिए। एक तरफ आगे ही देश की जनता का गुस्सा झेल रही है बॉलीवुड, और वहीं Amitabh Bachchan ने इस फिल्म के प्रोड्यूसर karan johar से यह भी कहा था कि ब्रह्मास्त्र बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह फ्लॉप साबित होगी, ये पहले ही भविष्यवाणी हो चुकी थी। दरअसल इसमें बताया जा रहा है कि Amitabh Bachchan नाराज क्यों थे और उसकी जो वजह खुलकर के सामने आ रही है उसमें ये खुलासा हुआ है कि फिल्म के शेड्यूल में देरी होने की वजह से Amitabh Bachchan डायरेक्टर ayan mukerji से नाराज थे। जिस तरह से मूवी की शूटिंग में देरी की जा रही थी, उसमें ज्यादा समय लगाया जा रहा था, उसको लेकर Amitabh Bachchan नाराज थे। वहीं मूवी के कई सीन को दोबारा से शूट करना, रीशूट करना, उसको लेकर भी Amitabh Bachchan वहां पर ayan mukerji से अपनी नाराजगी उन्होंने जो है व्यक्त की karan johar के जरिए। और वहीं इसको लेकर karan johar को पहले से ही चेताया जा चुका था कि ये डिजास्टर साबित हो सकती है, ये मूवी डिजास्टर ही जो है वो साबित होने की तरफ बढ़ रही है। जिस तरह से Boycott का ट्रेंड चल रहा है, लगातार इस मूवी से जुड़े हुए जो लोग हैं, एक्टर हैं, एक्ट्रेसेस हैं, उनके जो बयान हैं उससे लोग खफा हैं और उसका खामियाजा भुगतने को मिल सकता है जैसे ही 9 सितंबर को ये मूवी सिनेमाघरों में रिलीज की जाएगी। ब्रह्मास्त्र मूवी इसके नाम को लेकर भी खुलासा हुआ, पहले नाम कुछ और था, ड्रैगन नाम था, फिर बाद में नाम बदल दिया गया, Ranbir Kapoor का कैरेक्टर रूमी से शिव कर दिया गया, तो उसको लेकर भी काफी बवाल मचा हुआ है सोशल मीडिया पर। और वहीं अगर बात की जाए Amitabh Bachchan की, तो उनको इस इंडस्ट्री में एक अनुशासित अभिनेता के तौर पर जाना जाता, लेकिन इस मूवी के शूटिंग शेड्यूल में ayan mukerji की तरफ से जो देरी की गई, जो रीशूट्स किए गए, उससे Amitabh Bachchan नाराज थे। हालांकि एक फैक्टर और ये भी है कि Amitabh Bachchan पर भी इस समय लोगों का गुस्सा है। केबीसी में जिस तरह से laal singh chaddha मूवी को प्रमोट किया जाने लगा, उसको लेकर लोगों की नाराजगी थी Amitabh Bachchan से, और पहले भी केबीसी विवादों में रहा है और लोगों के निशानों पर रहा है। तो यहां पर Amitabh Bachchan भी एक फैक्टर हैं इस मूवी के Boycott में कि किस तरह से आपने, जब पूरी देश की जनता laal singh chaddha मूवी के अगेंस्ट है, आप उनको बुला करके मूवी को प्रमोट करने का काम कर रहे हैं और उसका गुस्सा भी झेला Amitabh Bachchan ने, तो वो भी एक फैक्टर का काम कर रहे हैं इस boycott brahmastra के ट्रेंडिंग में। और वहीं बात की जाए, Amitabh Bachchan ने karan johar से और भी बातें कही थी, जो शिकायत की थी, और उस शिकायत में कहा था कि आप लोग वक्त बर्बाद कर रहे हैं, आप यहाँ पर काफ़ी वक्त बर्बाद कर चुके हैं, इस वक्त को बर्बाद मत कीजिए, इस फिल्म में पैसा लगाना बंद कर दीजिए। और जिस स्पीड से आयान फिल्म बता रहे, बना रहे हैं, जो Amitabh Bachchan ने कहा कि जिस स्पीड से आयान फिल्म बना रहे हैं, ब्रह्मास्त्र डिजास्टर साबित होगी। और वहीं Amitabh Bachchan ने आगे इसमें कहा कि सभी ने इस फिल्म को पांच साल दिए हैं, इसलिए उम्मीद है कि सितारों से सजी फिल्म Brahmastra part one box office पर अच्छा प्रदर्शन करेगी।
लेकिन यहाँ पर एक फैक्टर और भी है, जो Boycott ब्रह्मास्त्र चल रहा है, रोज कोई ना कोई नया खुलासा हो रहा है इस मूवी को लेकर के। कभी alia bhatt लोगों के निशाने पर आती है, जिस तरह के बयान देती हैं आकर के, फिर Ranbir Kapoor के पुराने कमेंट वायरल होते हैं। इस मूवी के प्रोड्यूसर खुद karan johar, जो लगातार इस अलग अलग तरह के बयान दे रहे हैं, कभी कहते हैं इस इंडस्ट्री को अलग मत देखो, बॉलीवुड को अलग मत देखो, टॉलीवुड को अलग मत देखो, हमें जो है आपसे एक लिस्ट में शामिल किया जाए। ये ख्याल उनके मन में पहले क्यों नहीं आया, ये सवाल लोगों ने पूछा। कर भी कटघरे में खड़े दिखाई दिए यहाँ पर karan johar. उसके अलावा अगर बात की जाए तो alia bhatt लोगों के निशाने पर लगातार हैं इस मूवी को लेकर, जैसे उन्होंने कहा था अगर हम पसंद नहीं है तो मूवी देखने मत आओ, और ऐसा पहले भी हो चुका है। Dobaaraa मूवी की बात हो, laal singh chaddha मूवी की बात हो, वो भी डिजास्टर ही साबित हुई हैं, सुपर फ्लॉप ही साबित हुई हैं। तो यहाँ पर इतने ज़्यादा बजट की मूवी, 410 करोड़ रुपए बजट की मूवी, उसमें इस तरह की खबरें आना बिल्कुल भी फिल्म मेकर के लिए अच्छी खबर नहीं है। तो कहीं ना कहीं इस देश की जनता ने आईना दिखाने का काम किया है, जो इतना पैसा, इतनी मोटी फीस वसूली जाती है इन एक्टर्स एक्ट्रेसेस की तरफ से, लेकिन पूरी तरह से अपनी एरोगेंस दिखाते हैं, अपना एटीट्यूड दिखाते हैं इस देश की जनता के प्रति। जब देश की जनता को लेकर सवाल किए जाते हैं कि Boycott ट्रेंड चल रहा है, उसको लेकर के जब इनकी कोई प्रतिक्रिया आनी होती है तो किस तरह से जो है उसमें इनकी एरोगेंस साफ झलकती है। अपने आप को इतना बड़ा सुपरस्टार ये लोग मानते हैं, लेकिन इस देश की जनता की बदौलत ही ये लोग सुपरस्टार बने हैं। ये भी एक बड़ा फैक्ट है। देश की जनता ने इनको इतना प्यार दिया, सम्मान दिया, इनको वो ओहदा दिया, तभी जा करके आज ये लोग अपना जीवन जो है वो अच्छे से एंजॉय कर पा रहे हैं, सही से जी पा रहे हैं। लेकिन जिनकी बदौलत ये लोग ये स्टार्स बने हैं, सुपरस्टार की आज अपने आप को उपाधि देते हैं, तो उन लोगों को इनको नहीं भूलना चाहिए, उन लोगों का सम्मान करना चाहिए। अगर उन लोगों में इस समय गुस्सा है बॉलीवुड के प्रति तो उसका सम्मान करना चाहिए। और वहीं अगर बात की जाए, जैसा Amitabh Bachchan ने कहा कि ये सितारों से सजी फिल्म है जो है बॉक्स ऑफिस पर अच्छा परफॉर्म कर सकती है, लेकिन हमने पहले भी देखा था, एक और मूवी आई थी आज से चार साल पहले, ठग्स ऑफ हिंदुस्तान, वो भी बॉलीवुड के सितारों से सजी हुई मूवी थी, लेकिन उसको भी जनता का गुस्सा झेलना पड़ा था, क्योंकि उस मूवी में वो स्क्रिप्टिंग उस तरह की नहीं हुई थी। जैसा कि अभी प्रकाश झा ने भी आरोप लगाए कि आप कहानी तो अच्छी बनाइए, आपकी कहानी में दम ही नहीं है, आप जब अच्छी कहानी नहीं बना सकते तो लोग क्यों जाएंगे मूवीज को देखने के लिए। ये बड़ा आरोप लगाया था ये जो इस समय बॉलीवुड में मूवीज चल रही हैं, खास तौर पर रीमेक मूवीज चल रही हैं, तो वही यहाँ पर बात सटीक बैठती है कि आप जितने मर्जी स्टार्स को लेकर के आइए, लेकिन अगर आपकी मूवी में दम नहीं है, आपकी मूवी में वो स्टोरी नहीं है, वो कॉन्सेप्ट नहीं है जो जनता के दिलों को छू जाए, तो आप जितने मर्जी स्टार्स को उसमें भर दीजिए कास्ट में, लेकिन आपकी मूवी डिजास्टर ही साबित होगी। और जिस तरह का बर्ताव किया गया है ayan mukerji की तरफ से, जो खुलासा हुआ इस रिपोर्ट में Amitabh Bachchan की तरफ से कि कैसे डिसिप्लिन की धज्जियां उड़ाई गई, शूट समय पर नहीं होना, बार बार एक एक ही सीन को शूट करना, रीशूट करवाते जाना, जिसकी वजह से इसमें इतना समय लग गया इस मूवी को बनने में। और वहीं एक और खबर आ रही है एडवांस बुकिंग को लेकर, तो इस बीच ये कयास लगाए जा रहे हैं कि laal singh chaddha मूवी को लेकर भी कहा जा रहा था कि इतनी ज़्यादा एडवांस बुकिंग हो चुकी है, लेकिन सच्चाई देश की जनता ने खुद देखी। जब मूवी रिलीज हुई उसके बाद थिएटर पूरी तरह से खाली ही दिखाई दिए। अगर बात की जाए अधिकतर थिएटर खाली दिखाई दिए और भारत के अंदर laal singh chaddha मूवी बिल्कुल भी कमाल नहीं कर पाई और जिस वजह से Aamir Khan को अपनी फीस का हिस्सा तक जो है वो छोड़ना पड़ा। तो इसी बीच अभी आपको हमने बड़ी खबर बताई बॉलीवुड से जुड़ी हुई इस ब्रह्मास्त्र मूवी जो 9 सितंबर को आने वाली है, इसको लेकर इसी उसी मूवी में एक किरदार निभाने वाले Amitabh Bachchan ने बड़ा खुलासा किया है कि पहले से ही उनकी भविष्यवाणी थी कि ये मूवी डिजास्टर साबित हो सकती है। आप karan johar को कहा था कि आप केवल वक्त बर्बाद कर रहे हैं। तो इसको लेकर आपकी जो भी राय है आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।